दोस्तों Giri Tutorials के इस प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम नाइन्थ का ट्रायंगल लेसन स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका प्रैक्टिस सेट नंबर 3.1 आज हम कंप्लीट करेंगे, जिसका आज हम ये फर्स्ट पार्ट कंप्लीट करेंगे क्योंकि ये प्रैक्टिस सेट थोड़ा सा बड़ा है तो इसे हम दो पार्ट्स में लेकर जाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों वन बाय वन चीज़ों को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले प्रैक्टिस सेट 3.1 का क्वेश्चन नंबर दोस्तों 1 स्टार्ट करने जा रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ऑलरेडी मैंने इससे रिलेटेड जो थियरम है, रिमोट इंटीरियर एंगल थियरम है, वो कंप्लीट करा दिया। अगर आपने नहीं देखा है तो भाई जाके देखो, और स्टार्टिंग के दोनों लेसन्स हमने कंप्लीट कर दिए। अब देखो दोस्तों यहाँ पे क्या लिखा है कि ए सी डी, ये जो हमारा ट्राइंगल है उसमें ये जो एंगल है दोस्तों ए सी डी, ये जो एंगल है दोस्तों वो क्या बोल रहे हैं दोस्तों, एक्सटीरियर एंगल है। एंगल बी कितना है दोस्तों, 40 डिग्री। तो यहाँ पे इन्होंने क्या बोला है, एंगल बी कितना है दोस्तों, 40 डिग्री, और एंगल ए कितना बोला है दोस्तों, 70 डिग्री। और then इसके बाद हमें क्या बोला है, find the measure of angle A C D. अब देखो दोस्तों यहाँ पे हमें ए सी डी एंगल क्या करना है दोस्तों, फाइंड आउट करना है। मैंने हमेशा बोला था कि जब भी अगर आप कोई भी एक्सटीरियर एंगल लेते हो, ये एंगल हमेशा इसके बाजू वाले एंगल को छोड़ के जो एंगल बचे हैं वो दोनों के प्लस के इक्वल है। मतलब ये वाला एंगल ये दोनों एंगल के प्लस के इक्वल है। हमने रिमोट इंटीरियर एंगल थियरम में पढ़ा। अब सर आप क्या बता सकते हो इस एंगल का नेमिंग क्या आएगा? यस, इस एंगल का नेमिंग क्या आएगा, एंगल बी ए सी। या तो वन लेटर में नेमिंग लिखा है तो आप लिख सकते हो एंगल ए। तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट एंगल ए लिख रहा हूँ, और इसका भी नेमिंग वन लेटर में लिखा हुआ है डायरेक्ट, तो हम यहाँ पे डायरेक्ट लिख सकते हैं दोस्तों एंगल बी। और ये सभी का हम रीजन क्या लिखेंगे दोस्तों, रिमोट इंटीरियर एंगल थियरम। तो दोस्तों रिमोट इंटीरियर एंगल थियरम हमने यहाँ पे क्या कर दिया दोस्तों, मेंशन कर दिया। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे, स्टार्टिंग में आपको ये लिखना होगा A C D is an exterior angle of triangle A B C, ये आपने मेंशन किया। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो A C D which is equal to, yes what is angle A, 70 degree, what is angle B, 40 degree, and दोस्तों इसके बाद एंगल ए सी डी कितना हो जाएगा दोस्तों, 110 डिग्री। फाइनली यहाँ पे हमें पहला आंसर हमारा मिल गया। तो बहुत ही सिंपल तरीके से हमने सम को सॉल्व किया। यस, क्वेश्चन नंबर सेकंड तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है दोस्तों। यहाँ पे एक नॉर्मल से ट्राइंगल की बात की जा रही है, ये एक ट्राइंगल है और इस ट्राइंगल का नेमिंग भी शायद इन्होंने दिया है पी क्यू आर। अब दोस्तों अगर आप देखोगे तो एंगल पी इन्होंने कितना दिया है दोस्तों, 70 डिग्री, एंगल क्यू कितना दिया है दोस्तों, 65 डिग्री, और एंगल are हमें क्या करना है दोस्तों, फाइंड आउट करना है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैं यहाँ पे देखो लिख रहा हूँ in triangle P Q R Measure of angle P plus measure of angle Q plus measure of angle R equal to कितना आएगा दोस्तों 180। रीजन क्या आएगा दोस्तों, the sum of the measure of all angles of a triangle is 180 degree. मैं यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ, प्लीज आप इसे फुल फॉर्म में लिखना तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, शॉर्ट फॉर्म नहीं चलेगा पेपर के लिए। The sum of the measure of all angles of a triangle is 180 degree. Yes, what is angle P? Angle P कितना है दोस्तों, 70 डिग्री है। What is angle Q? Angle Q कितना है दोस्तों, 65 डिग्री है। What is angle R? Find out करना है दोस्तों, और विच इज इक्वल टू कितना आएगा दोस्तों, 180 डिग्री। फाइनली अगर हम ये दोनों को प्लस करें, देखो दोस्तों अगर आपको दिक्कत हो रहा हो, यहाँ पे देखो 5 और 7 और अगर, अ, 6 को प्लस कर रहे हो तो 13 आएगा दोस्तों। और फाइनली अगर आपने ये सभी को अगर प्लस कर दिया और यहाँ पे क्या आया दोस्तों एंगल आर, और यहाँ पे क्या आया दोस्तों 180, then angle R which is equal to 180 minus 135, then angle R which is equal to, yes 180 में से 135 को अगर मैं माइनस करता हूँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आंसर 45 आना चाहिए। प्लीज़ आप भी माइनस करके मुझे बता सकते हो कि यस सर 45 इसका आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखो कभी भी अगर ऐसे भी क्वेश्चन आए, हाँ ऐसे केस में हम triangles डायरेक्ट नहीं बना सकते। क्यों triangles मैं डायरेक्ट नहीं बना रहा हूँ? क्योंकि मुझे नहीं पता ये राइट एंगल ट्राइंगल है कि एक्यूट एंगल ट्राइंगल है कि ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल है, मुझे नहीं पता है दोस्तों। तो ऐसे केस में मैं क्या करूंगा, पहला जो आपको लाइन दिया है, देखो द मेजर, बाहर बहुत तेज बारिश हो रहा है, measure of angles of a triangle are x degree, x minus 20 degree, x minus 40 degree. The measure of angles of a triangle are something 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 है। अब देखो दोस्तों हम क्या करेंगे, आपको पता है कौन सा प्रॉपर्टी, द सम, या तो शॉर्ट फॉर्म में लिख दे रहा हूँ, आप, आपको मैंने पहले लिख के दिया, sum of measure of all angles of a triangle is 180 degree, ये आपने यहाँ पे मेंशन किया। अब देखो दोस्तों यहाँ पे मैं नेमिंग ले ले रहा हूँ, तीनों एंगल का naming, angle A, angle B और angle C which is equal to 180। मतलब मेरे ट्राइंगल का नेमिंग ए बी सी है, पर अभी मैंने ट्राइंगल में लास्ट में बनाऊंगा, देखूंगा भाई उसमें से एंगल कोई 90 ना आ जाए तो फिर राइट एंगल ट्राइंगल बनाना होगा। Yes, what is angle A कितना है दोस्तों, एक्स डिग्री। एंगल बी कितना है दोस्तों, x minus twenty degree. Angle C कितना है दोस्तों, x minus forty degree which is equal to कितना आएगा 180। फाइनली मैं इसे देखो यहाँ पे ये एक्स डिग्री है, या तो डायरेक्ट इसको एक्स भी आप लिख सकते हो। यहाँ पे देखो एक्स माइनस ट्वेंटी, ये एक्स माइनस फोर्टी और यहाँ पे ये 180, मैंने बिना डिग्री के लिख दिया। अब देखो दोस्तों यहाँ पे एक्स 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 कितना हो जाएगा दोस्तों, थ्री एक्स हो जाएगा।
और यहाँ पे देखो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा दोस्तों, प्लस, तो 40 और, अ, 20 60, और ये कितना हो जाएगा 180। Then three x which is equal to one eighty plus sixty. अगर मैं ध्यान से देखूं तो दोस्तों three x which is equal to यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, 180 और 60 को अगर हम प्लस करें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि 240 आंसर आएगा। और x which is equal to अगर हम इसको 240 को डिवाइड करें तो मुझे लग रहा है यहाँ पे 80 आंसर आएगा। तो x का जो वैल्यू है दोस्तों वो हमें मिल गया। अब देखो मैं एक एक एंगल निकाल रहा हूँ। हमने एंगल A को क्या लिया था, एंगल B को क्या लिया था और एंगल C को क्या लिया था। यस, पहला वाला एंगल हमने क्या कंसिडर किया था दोस्तों, x degree, तो ये सेम टू सेम रख रहा हूँ। दूसरा वाला क्या है दोस्तों, x minus twenty degree and third one that is x minus forty degree. अगर आप ध्यान से अच्छे से देखने की कोशिश करोगे तो यहाँ पे x degree, x मतलब कितना है दोस्तों, 80 है, तो फाइनली यहाँ पे क्या आएगा 80 डिग्री। x minus twenty, x कितना है दोस्तों, 80 है, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, 80 minus twenty degree which is equal to कितना आएगा दोस्तों, 60 डिग्री। अब x minus forty है, अगर मैं समझो यहाँ पे 80 रख रहा हूँ माइनस फोर्टी, तो दोस्तों यहाँ पे कितना आएगा दोस्तों, 40 डिग्री। अगर आप ध्यान से देखोगे तो तीनों ही एंगल दोस्तों 90 से कम है, तो आप डायरेक्ट डायग्राम बाजू में वहाँ बना देना। यहाँ पे देखो मैं ए लिख रहा हूँ, यहाँ पे बी लिख रहा हूँ और यहाँ पे सी, तो लगभग ये डायग्राम। और डायग्राम बहुत कंपलसरी है ज्योमेट्री जैसे सब्जेक्ट्स के लिए। प्लीज़ आप नाइन्थ क्लास से ये चीज़ का ध्यान रखना कि भाई डायग्राम बहुत कंपलसरी है। आप डायग्राम्स अगर बनाओगे तो ही अपने को फुल मार्क्स मिलेगा। और लास्ट में आपको आंसर्स लिखना है, the measure of angles of a triangle, each angles of a triangles are 80, 60 and 40। अब चलते हैं दोस्तों, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन ऐसा ही क्वेश्चन है बट थोड़ा सा क्वेश्चन में ट्विस्ट है। ट्विस्ट मतलब क्या है, मतलब यहाँ पे हमें ये वर्ड प्रॉब्लम की तरह चीजें दी गई है, बिल्कुल डरना नहीं है। The measure of, देखो जो चीज सबसे लास्ट में लिखा रहेगा वही आपको एक्स कंसिडर करना है। The measure of one of the angles of a triangle is twice, twice ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ट्वाइस मतलब double. The measure of its smallest angle, किसका डबल है दोस्तों, स्मॉलेस्ट एंगल का, मतलब लास्ट में कौन आया, स्मॉलेस्ट एंगल। फिर से देखते हैं, the measure of other angle is thrice the measure of smallest angle, मतलब दोनों में कंपैरिजन किसके साथ किया गया है, स्मॉलेस्ट एंगल के साथ। अगर दोनों में स्मॉलेस्ट एंगल के साथ किया गया है, let the smallest angle be x degree, इसलिए हमने स्मॉलेस्ट एंगल को क्या ले लिया दोस्तों, एक्स डिग्री। इससे ये पता चल गया कि स्मॉलेस्ट को अगर मैंने एक्स डिग्री कंसिडर कर दिया other angles are. अब देखो आपको पता है एक एंगल्स क्या है, one of the angle is twice the smallest angle, तो अदर एंगल क्या हो जाएगा टू एक्स डिग्री। और उसके बाद जो दूसरा एंगल आएगा दोस्तों वो कितना आएगा, thrice the, thrice the smallest angle, मतलब थ्री एक्स डिग्री, ये हो गया। And find the measure of three angles, हमें तीनों एंगल्स का क्या करना है दोस्तों, मेजर क्या करना है, पता करना है। तो देखो दोस्तों यहाँ पे किस तरह से सम सॉल्व होगा। यहाँ पे हम क्या लिखेंगे दोस्तों, in triangle A B C, मैं जानबूझ के फिर से नेमिंग ले रहा हूँ, angle A plus angle B plus angle C which is equal to 180। पूरा का पूरा पीछे की तरह सम सॉल्व होगा। बट यहाँ पे नेमिंग मैंने जो लिया है, मैं डायग्राम को लास्ट में ड्रॉ करूंगा, क्योंकि हो सकता है कि मे बी ये राइट एंगल ट्राइंगल हो जाए, इसमें से एक एंगल 19 हो जाए। देखो ये एक्स है, दूसरे वाले को मैं क्या ले रहा हूँ टू एक्स डिग्री, और यहाँ पे मैं क्या ले रहा हूँ three x degree which is equal to 180। अगर आप सभी को प्लस करते हो तो देखो 1 2 3, 3 और 3 six x degree which is equal to 180। Then दोस्तों फाइनली अगर आप यहाँ लिखोगे तो इसको ऐसे लिख सकते हो six x which is equal to 180, then x which is equal to yes 180 divide by 6 which is equal to 30। तो यहाँ पे हमें जो हमारा x का वैल्यू मिला दोस्तों वो कितना मिला, 30 मिला। अब x का वैल्यू अगर हमें 30 मिला तो मैं अगर सभी एंगल्स निकालूँ, एंगल A, angle B और एंगल C, जो बहुत ही अच्छे से ध्यान दे रहा होगा उसको बहुत ही अच्छे से चीज़ें समझ में आ रही होगी। Yes, what is angle A? Angle A कितना है दोस्तों, x degree है। x degree है मतलब कितना है दोस्तों, 30 डिग्री है। एंगल B कितना है दोस्तों, टू एक्स डिग्री है। तो फाइनली यहाँ पे अगर हम देखें तो टू एक्स डिग्री, तो टू इंटू एक्स का वैल्यू कितना है दोस्तों, 30। तो अगर मैं कंसिडर करूँ तो ये कितना आएगा दोस्तों, 60 डिग्री। एंड ये कितना है दोस्तों, थ्री एक्स है। तो अगर मैं थ्री इंटू सिक्सटी अगर मैं कंसिडर करूँ, सॉरी थर्टी है ना, टू इंटू थर्टी अगर मैं कंसिडर करूँ तो दोस्तों ये कितना आएगा, 90 डिग्री। अब यहाँ पे प्रॉपर हमें आंसर मिल गया है, measure of, find the measure of all three angles. The measure of three angles are 30, 60 and 90। Sir इसका डायग्राम कैसे ड्रॉ होगा दोस्तों, अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो इसमें से एक एंगल 90 है, तो राइट एंगल ट्राइंगल लेना होगा। पहले जो आप जो 90 वाला एंगल है उसको लिख दो, एंगल कौन सा 90 है, सी आया अपना, और यहाँ पे आप ए ले लो और यहाँ पे बी, तो ये कितना है, 90 है। तो इस तरह से आपका ये डायग्राम हो गया। डायग्राम इसलिए मैं बोलता हूँ कि मोस्ट ऑफ दी क्वेश्चंस में आप डायग्राम कोशिश करो लास्ट में ड्रॉ करने के लिए। देखो अगर जिन्होंने बहुत अच्छे से मेरे कॉन्सेप्ट वाइज चीज़ों को समझा होगा उसका आंसर इसमें सेकेंड लेसन के भी कॉन्सेप्ट है दोस्तों, एक झटके में वो इसका आंसर दे सकता है।
बिना किसी तकलीफ के एक झटके में आंसर आ सकता है दोस्तों। देखो कहीं पे भी मैंने बोला है कि अगर इस तरह का कोई केस रहता है, बाजू बाजू वाले एंगल होते हैं, इसका प्लस वन एटी, वन एटी होता है एंगल इन लीनियर पेयर। कहीं पे अगर ऐसा भी है, ऐसा भी बाजू बाजू के एंगल है, एंगल इन लीनियर पेयर। कहीं पे ऐसा है बाजू के एंगल है तो दोनों का plus angle in linear pair से हो जाएगा 180। अब देखो यहाँ पे 100 है और वाई है, डायरेक्ट आप प्लस कर सकते हो। तो देखो यहाँ पे 100 plus y which is equal to 180, क्या लिखोगे, angle in linear pair, yes complete. Then y which is equal to 180 minus 100, then y which is equal to 80 degree, yes complete. Then दोस्तों ये दोनों का भी आप प्लस कर सकते हो, यहाँ पे भी एंगल लीनियर पेयर दिखाई दे रहा है, तो z प्लस क्या है दोस्तों 140 और विच इज इक्वल टू कितना आएगा दोस्तों 180। फिर से यहाँ पे आप क्या लिखोगे दोस्तों, angle in, angle in linear pair, angles लिख दो, एंगल्स इन लीनियर पेयर। अब दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे z which is equal to कितना आएगा 180 minus 140, then z which is equal to कितना आएगा दोस्तों 40 डिग्री। ये भी हो गया। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद अब नेक्स्ट जो पार्ट है दोस्तों, देखो आपने ये भी निकाल दिया, ये भी निकाल दिया। अब ये तीनों एंगल का प्लस करेंगे तो यहाँ पे x plus y plus z which is equal to कितना आएगा दोस्तों 180। ये भी आपको पता है, या तो आप इसको, अ, रिमोट इंटीरियर एंगल थ्योरम से भी सॉल्व कर सकते थे। एक्सटीरियर एंगल जो है 140, ये दोनों के प्लस के इक्वल होगा, तो वहाँ से भी आप तुरंत एक्स को निकाल सकते थे। बट ये सबसे सिंपल तरीका है, आपको ये तो पहले से ही पढ़ते आ रहे हो कि तीनों एंगल का प्लस 180 होता है, तो आप थोड़ा सा जल्दी सॉल्व कर लोगे। रीजन क्या लिखोगे, sum of the measure of all angles of a triangle is 180। Please full form में लिखना। Yes, what is angle x? Angle x नहीं पता है सर। वाई 80 डिग्री है सर, जेड 40 डिग्री है सर, और ये कितना है 180 डिग्री। देन यहाँ पे एक्स, यहाँ पे दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आएगा 120, ये कितना आएगा 180। Then x equal to 180 minus 120, then x equal to कितना आएगा 60 डिग्री। तो फाइनली इसको हम 60 फॉर्म में लिखते हैं, तो ये 60 डिग्री है। तो ये ओवरऑल ये क्वेश्चंस भी हमने क्या कर दिया दोस्तों, सॉल्व कर दिया। अब यहाँ पे ये सॉल्व करने के बाद अब चलते हैं दोस्तों आगे के क्वेश्चन की ओर। हो सकता है ये क्वेश्चन प्रॉपर फॉर्म में दिख नहीं रहा है, अभी दिखा? यस, अभी सर दिखाई दे रहा है दोस्तों। ये वाला नेमिंग हो सकता है कि आपको ना दिखे, तो ये मैं लिख दे रहा हूँ अलग से, 70 डिग्री दी है।
और ये वाला नेमिंग बहुत ही छोटा लिखा है ना, 40 डिग्री दिया है, इतना तो मैं आपको दिखा दे। हाँ, अब देखो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहली चीज जो पहला लाइन लिखा है इन्होंने, line A B parallel to line D, ये क्या हो गया दोस्तों, गिवन। ये जो ए बी है ये ए है और ये बी है। ये दोस्तों ये वाले लाइन को पैरेलल है जिसका नेमिंग क्या है दोस्तों, डी। अगर आप ध्यान से देखोगे अगर ये दो लाइन पैरेलल है मतलब ये एंगल इस एंगल को सेम है, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, अगर ये एंगल इस एंगल को सेम है तो यहाँ पे रीजन क्या आएगा, अल्टरनेट एंगल। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे दोस्तों, मतलब angle B A D equal to, मैं पूरा ले रहा हूँ, बी ए डी पूरा ले रहा हूँ, यहाँ तक भी आप ले सकते हो, equal to B A D equal to A D E, A D E, यहाँ पे क्या लिखोगे, alternate angle. Yes, B A D, B A D कितना आएगा, 70 डिग्री, और यहाँ पे ए डी ई, तो इससे ये पता चल गया कि आपका ए डी ई कितना है, 70 डिग्री। तो ये आपको पहला कंफर्मेशन मिल गया कि ये कितना है, 70। बट हमें ये नहीं फाइंड आउट करने बोला है, हमें क्या बोला है दोस्तों, हमें ये फाइंड आउट करने नहीं बोला है इन्होंने, हमें क्या बोला है, डी आर ई बोला है, डी ये वाला एंगल बोला है, और कौन सा बोला है दोस्तों, ए आर ई, इसके जस्ट बाजू वाला। चलो एक निकाल लूंगा। अब देखो दोस्तों ये अगर आपने फाइंड आउट किया तो यहाँ पे ट्राइंगल बन रहा है, मतलब ये एंगल ये एंगल तीनों का प्लस कितना होगा, 180। तो आप फास्ट सॉल्व कर सकते हो दोस्तों। यहाँ पे आप क्या लिखोगे, यहाँ पे आप सबसे पहले ट्राइंगल का नाम लिखोगे। ट्राइंगल का नाम क्या आएगा दोस्तों, डी आर ई। क्या लिखोगे, D R E. Measure of angle, yes, इस एंगल का नेमिंग तो आप वन लेटर से लिख सकते हो ई। ये वाले एंगल का नेमिंग भी वन लेटर से लिख सकते हो, एंगल डी। बट ये वाले का नेमिंग वन लेटर से नहीं लिख सकते दोस्तों, ये वाले का, क्योंकि ये आर पे दो एंगल्स है, तो प्लीज इसको थ्री लेटर में लिखना। तो मैं लिख रहा हूँ डी आर ई, तो एंगल क्या लिख रहा हूँ, D R E which is equal to 180। यहाँ पे क्या लिखोगे, the sum of the measure of all angles of a triangle is 180 degree. Yes, what is angle E? Angle E की अगर आप बात करोगे तो ये कितना है दोस्तों, 40 डिग्री। एंगल डी की अगर आप बात करोगे तो ये कितना है दोस्तों, 70 डिग्री। देखो यहीं पे ये बीच के एंगल से कंसिडर कर सकते हो। एंड एंगल डी आर ई अपने को फाइंड आउट करना है, इक्वल टू कितना है दोस्तों, 180। ये दोनों को अगर हम प्लस करते हैं, प्लीज़ हम इसे हटा दे रहे हैं, अगर मैं ये दोनों का प्लस करूं तो angle D R E equal to 180 minus, दोनों को अगर आप प्लस करोगे 70 प्लस 40 करोगे तो 110 आएगा, तो 110। Then angle D R E which is equal to कितना आएगा दोस्तों, 70 डिग्री।
तो यहाँ पे फाइनली दोस्तों आपका एक एंगल तो आपने निकाल दिया। अगर आपने डीआरई, देखो आपको मैंने ये कॉन्सेप्ट बताया, अगर आपने ये एंगल 70 निकाला तो बाजू वाला कितना आएगा, एंगल इन लीनियर पेयर ना, तो ये कितना आएगा 180 माइनस 70 करोगे तो 110 आएगा दोस्तों आंसर। तो आप क्या करोगे, यहाँ पे देखो एंगल, इस एंगल का आप नेमिंग क्या है, डीआरई, डीआरई, इस एंगल का नेमिंग क्या है दोस्तों, एआरई इक्वल टू कितना आएगा 180। रीजंस क्या लिखोगे, angles in linear pair, please full form में लिखना है। डीआरई कितना है 70, एआरई और इक्वल टू कितना है 180, then angle ARE 180 minus 70, then angle ARE which is equal to कितना आएगा दोस्तों 110। तो दोस्तों फाइनली हमने यहाँ तक का पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व किया और आज तक का हमारा टारगेट था कि आज हम क्वेश्चन नंबर 6 तक सॉल्व करेंगे। रिमेनिंग जो क्वेश्चन है दोस्तों, देखो ये 7 से लेके 10, मतलब नेक्स्ट लेक्चर में, क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़े बड़े बड़े, इसमें टाइम जाएगा, तो मतलब इतना ही सेम टाइम लगेगा वो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। बट फर्स्ट राउंड के क्वेश्चन हमने कवर कर दिए। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि बहुत ही अच्छे से आपको पूरा का पूरा पार्ट देखना है और जल्दी ही हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।